Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So आज हम पढ़ने वाले हैं about the powers of the American president. हमने प्रीवियस कुछ पार्ट्स में डिस्कस किया था अबाउट द अमेरिकन प्रेसिडेंट और we can say US president, and उसके बाद सेकंड पार्ट में हमने डिस्कस किया था कि ये जो यूएस प्रेसिडेंट होते हैं उनका इलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है, तो वो चीज़ हमने देखी थी। आज हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द पावर्स, ठीक है, कि जो यूएस प्रेसिडेंट है उनके पास क्या-क्या पावर्स है, तो उस चीज़ को आज हम थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे। So that is what we are going to discuss. So without wasting any more time, let's get into that. So before starting the video, मैं आपसे एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगी। अगर आपको ज़्यादा अच्छे से समझना है किसी भी टॉपिक को, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि केवल इसी टॉपिक की बात नहीं कर रही, बट किसी भी टॉपिक को बहुत अच्छे से समझना है, हाथों हाथ जब कोई समझा रहा हो तो हाथों हाथ उसके नोट्स बनाते रहो, तो जब आप लिखते हो तो आपको और भी ढंग से याद होता है। तो इस वजह से जब मैं ये टॉपिक समझा रही हूँ तो आप एक रजिस्टर लेके बैठो एंड उसमें हाथों हाथ जो है नोट्स बनाते रहो, तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा, आपको वो चीज़ एग्जाम में याद रहेगी क्योंकि आपने खुद अपने हाथों से कहीं वो चीज़ लिखी है, ठीक है। तो इसलिए अगर आपको रजिस्टर चाहिए एक बहुत ही अच्छे से जिसमें आप सब चीज़ें अच्छे से अरेंज कर सको, अच्छे से नोट्स प्रिपेयर कर सको, तो उसकी मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, you can go and check out there. So now अब आते हैं powers of the American president कि अमेरिकन प्रेसिडेंट की क्या पावर्स है। तो सबसे पहली बात, मैंने ये चीज़ आपको पहले भी बता रखी है जब हमने फर्स्ट पार्ट डिस्कस किया था जहाँ पे हमने यूएस प्रेसिडेंट की बात करी थी, तो उसमें भी मैंने ये चीज़ बता रखी है, बट फिर भी मैं एक बार वापस से रिपीट कर देती हूँ कि जो अमेरिकन प्रेसिडेंट का जो ऑफिस है, it is the one of the most powerful offices in the world. World के अंदर सबसे ज़्यादा अगर पावरफुल ऑफिस है तो that is of US president और अमेरिकन प्रेसिडेंट। सेकंड सेम चीज़ यहाँ पे लॉर्ड ब्राइस, इन्होंने भी डिस्क्राइब करी है that it is the greatest in the world, कि उनका जो पॉलिट उनका जो ऑफिस है बेसिकली वो वर्ल्ड में सबसे ग्रेटेस्ट है। लॉर्ड ब्राइस बेसिकली एक political thinker, Lord Bryce is a political thinker, जिन्होंने क्या बोला है दैट उनका जो ऑफिस है वो ग्रेटेस्ट है in the world. Constitution makers, जो Constitution को बनाने वाले थे अमेरिका के, now the constitution makers of America, America के जो Constitution को बनाने वाले थे या Constitution को फ्रेम करने वाले जो थे, उन वो लोग चाहते थे कि यूएस प्रेसिडेंट जो है उसके पास बहुत सारी पावर्स हो, ठीक है, अनलिमिटेड पावर्स हो, बट कहीं ना कहीं वो ये भी चाहते थे कि उनको उन पावर्स के ऊपर लिमिट्स भी सेट करनी है ताकि डिस्पोटिज्म ना हो। What is despotism? Despotism मतलब ये होता है कि जब एक इंसान के पास बहुत ज़्यादा पावर्स आ जाती है तो बहुत बार होता है दूसरों पे हावी हो जाता है, एक डिक्टेटर की तरह ट्रीट करने लग जाता है, ठीक है, तो दैट इज डिस्पोटिज्म। तो इस वजह से हमेशा अगर आप किसी को पावर्स देते हो तो उस पर लिमिट्स रखना, रिस्ट्रिक्शंस रखना इज़ इम्पॉर्टेंट। वाई? नहीं तो चांसेस होते हैं डिस्पोटिज्म के। ओके, तो सेम ऐसा ही एक और पॉलिटिकल थिंकर सोचते हैं मुनरो, जिन्होंने क्या बोला कि जो यूएस प्रेसिडेंट का ऑफिस होगा वो जो है एक मिक्स होना चाहिए एडिक्वेट अथॉरिटी का और उसके साथ साथ फर्म चेक्स का। मतलब जो यूएस प्रेसिडेंट होने चाहिए उनके पास अथॉरिटी तो होनी चाहिए बट एक लिमिट अमाउंट में, ठीक है। उस अथॉरिटी के साथ साथ उन पे क्या होने चाहिए, चेक्स इम्पोज होने चाहिए। दैट मीन्स कोई ऐसी अथॉरिटी, दूसरी ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो उन पे चेक रख सके कि कहीं यूएस प्रेसिडेंट जो है डिक्टेटर में कन्वर्ट तो नहीं हो रहे, कि कहीं ये जो रूल है ये डिस्पोटिक रूल तो नहीं हो रहा। तो ये सब चेक रखने वाला कोई बॉडी होनी चाहिए, कोई अथॉरिटी होनी चाहिए। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं जिससे ये पता चल रहा है कि यूएस प्रेसिडेंट को एडिक्वेट अथॉरिटी तो दी गई, मतलब उनको पावर्स तो दी गई, बट उन पे हमेशा चेक्स रहे, लिमिट्स रही, रेस्ट्रिक्शंस रही। तो वो चीज़ यहाँ पे उन एग्जाम्पल से क्लियर हो रही। अब वो एग्जाम्पल्स क्या है, जैसे कि उनको चीफ एग्जीक्यूटिव तो बना दिया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव मतलब होता है किसी भी चीज़ में सबसे हाईयर पोस्ट जो होती है that is of chief executive. तो यहाँ पे यूएस प्रेसिडेंट को चीफ एग्जीक्यूटिव तो बना दिया गया, बट यहाँ पे एक और चीज़ करी गई कि जो यूएस प्रेसिडेंट है उनको अपनी पावर्स को एक्सरसाइज करने से पहले सबसे पहले सीनेट की एडवाइस और उसका अप्रूवल लेना पड़ेगा, तभी वो अपनी पावर्स एक्सरसाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे अपन ने देखा कि चीफ एग्जीक्यूटिव बना दिया गया, दैट इज़ एक बहुत बड़ी पावर है, ठीक है। बट यहाँ पे रेस्ट्रिक्शंस क्या हो गए कि that he needs to take approval of senate before exercising his powers, कि अपनी पावर्स को एक्सरसाइज करने से पहले उनको सीनेट का अप्रूवल लेना ज़रूरी है। वैसे ही उनको कमांडर इन चीफ तो बना दिया गया यूएस प्रेसिडेंट को आर्म्ड फोर्सेस का, बट यहाँ पे कांग्रेस के पास जो है सारी पावर थी वॉर को डिक्लेयर करने की, ठीक है। Congress is the parliament of US. बिल्कुल उसी तरह से फिर से इनको पावर दे दी गई कि ये रेकमेंड तो कर सकते हैं कोई भी लेजिस्लेटिव मेजर्स, मतलब अगर कुछ कानून में चेंजेस लाने हैं, कुछ लॉज में चेंजेस लाने हैं तो उसको सजेस्ट कर सकते हैं, उसको सजेस्ट कर सकते हैं कांग्रेस को। कांग्रेस यहाँ पे बार बार टर्म यूज़ हो रहा है, जैसे हमारे इंडिया में कांग्रेस पार्टी है तो यहाँ पे उस पार्टी के लिए टर्म यूज़ नहीं हो रहा, यहाँ पे वो कांग्रेस टर्म यूज़ हो रहा है पार्लियामेंट के लिए। तो जो है यूएस प्रेसिडेंट वो लेजिस्लेटिव मेजर्स सजेस्ट कर सकते हैं कांग्रेस को, वहाँ की पार्लियामेंट को, बट वहाँ की लेजिस्लेशन में वो अपनी वॉइस नहीं रख सकते, वो अपनी आवाज़ नहीं रख सकते। तो इन कुछ एग्जाम्पल से आपको यहाँ पे प्रूव हो जाता है कि उनके पास पावर्स थी बट रेस्ट्रिक्शंस भी इम्पोज थे, सो that वो जो रूल है वो एक डेस्पोटिक रूल में कन्वर्ट ना हो जाए, डेस्पोटिज्म ना आ जाए। बट धीरे धीरे टाइम के साथ साथ यूएस की जो प्रेसिडेंशियल पावर्स थी उसका एक्सपेंशन भी हुआ एंड जो स्फेयर ऑफ एक्शन था जहाँ पे वो ऑपरेट करा करते थे अपनी उन पावर्स को, वो भी जो है थोड़ा लिमिट से आगे बढ़ गया था।
तो अगर हम आज की डेट में देखें तो जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है is the most powerful executive authority in the world. World के अंदर जो भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है उन सब में से सबसे पावरफुल जो है अभी अमेरिकन प्रेसिडेंट है। But he is not a dictator. वो एक डिक्टेटर नहीं है, क्योंकि उनके पास अगर पावर्स है तो उन पावर्स के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस भी इम्पोज है। That's why he is not a dictator but a powerful executive authority in the world. तो ये हमने एक बेसिक इंट्रोडक्शन देखा उनकी पावर्स के बारे में। अगर आपको इतना डिटेल में नहीं लिखना हो, आप केवल एक दो लाइन में इंट्रोडक्शन में लिख सकते हो कि उनके पास पावर्स है बट उन पावर्स के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस इम्पोज है, उन पावर्स के ऊपर लिमिट्स इम्पोज है। फिर उसके बाद जो एक्चुअल आंसर स्टार्ट होगा कि अगर आपसे पूछा गया है powers of American president, वो यहाँ से स्टार्ट होगा कि उनके एग्जीक्यूटिव पावर्स में क्या क्या आता है, वो सब चीज़ें यहाँ से स्टार्ट होगी। बट ये एक आपको और डिटेल में थोड़ा समझाने के लिए कि कैसे क्या चीज़ें, इस वजह से मैंने थोड़ा सा ये डिटेल में बताया सो that आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हो, आपको चीज़ें क्लियर हो इस वजह से। सो, सबसे फर्स्ट पावर आती है द एग्जीक्यूटिव पावर। बट एक बार एग्जीक्यूटिव का मतलब और एक बार वापस समझ लीजिए। एग्जीक्यूटिव मतलब होता है एक ऐसी अथॉरिटी जो कि लॉ को इम्प्लीमेंट करती है, दैट मीन्स कानून को लागू कर रही है, दैट इज़ एग्जीक्यूटिव। तो इनकी एग्जीक्यूटिव पावर्स क्या क्या है वो चीज़ अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, यहाँ पे एक पॉलिटिकल थिंकर्स आते हैं ऑगन जिंक, जो ये बोलते हैं कि यूएस प्रेसिडेंट या कोई भी प्रेसिडेंट जो है वो एक चीफ लेजिस्लेटर हो सकता है, मे बी वो एक पार्टी लीडर हो सकता है, मे बी वो जनरल कस्टोडियन हो सकता है नेशनल इंटरेस्ट का, बट सबसे first he is an executive. तो सबसे फर्स्ट चीज़ पर उनका क्या आता है कि वो एक एग्जीक्यूटिव है, एक लॉ इम्प्लीमेंट करने वाली बॉडी है, एक लॉ इम्प्लीमेंट करने वाली अथॉरिटी है। ऑगन जिंक का कहने का मतलब ये है कि आप चाहे कुछ भी हो सकते हो, मे बी आप चीफ लेजिस्लेटर हो, पार्टी लीडर हो या कुछ भी हो, बट सबसे पहला जो टॉप मोस्ट आपका काम होता है वो है एक एग्जीक्यूटिव का काम। तो यहाँ पे वो चीज़ ऑगन सिंह बोलना चाहते हैं। अब जो अमेरिका का Constitution है वो ये चीज़ बताता है कि जो अमेरिकन प्रेसिडेंट की पावर्स है वो बहुत सारे सोर्सेज से ली गई है। अब वो सोर्सेज क्या है? Mainly provision of the constitution, constitution की प्रोविजन से ली गई है पावर्स, ठीक है। एक्ट्स ऑफ कांग्रेस, पार्लियामेंट, वहाँ की जो पार्लियामेंट है दैट इज कांग्रेस, उनके कुछ एक्ट से ली गई है। Third, decisions of the Supreme Court, Supreme Court के कुछ फैसलों की वजह से, कुछ डिसीजंस की वजह से वहाँ से कुछ पावर्स ली गई है। तो ये अलग-अलग सोर्सेज से ड्रॉ करी गई है, अ, यूएस प्रेसिडेंट की पावर्स। तो हमने ये मेनली तीन सोर्सेज बताए, the provisions of the constitution, acts of Congress and decisions of the Supreme Court.
अब उनकी एग्जीक्यूटिव पावर्स है क्या क्या, वो चीज़ हम देख लेते हैं। तो the first is to enforce the laws of federal government. Federal government के लॉज को एनफोर्स करना, उनको लागू करना, that is his first part. Second is to maintain law and order. Law and order को मेंटेन करना, ये चीज़ देखना कि कहीं कोई लॉ वायलेट तो नहीं कर रहा, तो ये सब चीज़ का ध्यान रखना। तो third is appointment of the public servants, heads of executive, जजेस of Supreme Court and other federal courts, his cabinet etcetera. इन सब की जो है अपॉइंटमेंट करना is the duty of US president, is the duty of US president. हालांकि ये सब अपॉइंटमेंट्स करते टाइम किसकी अप्रूवल लेनी ज़रूरी है? सेनेट की अप्रूवल लेनी ज़रूरी है अंडर सेनेटोरियल कर्टसी। अभी सेनेटोरियल कर्टसी क्या है? ये एक अनरिटन लॉ है अमेरिकन पॉलिटिकल सिस्टम का, जहां पे प्रेसिडेंट को कोई भी चीज़ करने से पहले सेनेट का अप्रूवल लेना ज़रूरी है। क्यों लेना ज़रूरी है? एक कर्टसी शो करने के लिए वो अप्रूवल लेना ज़रूरी है। एंड इन केस अगर यूएस प्रेसिडेंट अप्रूवल नहीं लेते सेनेट से तो वो डिसीजन जो है नल एंड वॉइड कंसिडर कर दिया जाता है। दैट मीन्स उस डिसीजन का कोई मतलब नहीं है, उसका जीरो सेंस है। यूएस प्रेसिडेंट के पास एक और पावर है that he can remove all the officials from the appointment. US president के पास एक और पावर है that he can remove all the official that he has appointed. मतलब जो भी उन्होंने अपॉइंट किए थे अपने ऑफिशियल्स को, उनको रिमूव भी कर सकते हैं यूएस प्रेसिडेंट, ठीक है, एक्सेप्ट किस किस को नहीं कर सकते, द जजेस, members of administrative commissions and boards, ठीक है, और ब्यूरोक्रेट्स, इनको जो है वो रिमूव नहीं कर सकते। बाकी वो किसी को भी जो है रिमूव कर सकते हैं खुद से अपॉइंट करने के बाद भी। एंड क्योंकि यूएस प्रेसिडेंट जो है is head of the national administration, तो उनकी मेन ड्यूटी क्या होती है? Constitution को प्रिजर्व करना, प्रोटेक्ट करना और डिफेंड करना एंड लॉज को एग्जीक्यूट करना is the main duty of the US president. और क्या उनकी पावर आती है? Issuing executive regulations and orders, executive regulation and orders को इशू करना, ट्रेड एग्रीमेंट्स को नेगोशिएट करना फॉरेन स्टेट्स के साथ, जितने भी फॉरेन स्टेट्स है, फॉरेन कंट्रीज है, उनके साथ ट्रेड एग्रीमेंट्स को नेगोशिएट करना। एंड नेशनल बजट जो है वो प्रिपेयर किया जाता है प्रेसिडेंट के एडवाइस और इन सब चीज़ों के ऊपर। तो बेसिकली ये कुछ एग्जीक्यूटिव पावर्स हुई किसकी? अमेरिकन प्रेसिडेंट की। एंड और भी बहुत सारी एग्जीक्यूटिव पावर्स है, जैसे कि अमेरिकन प्रेसिडेंट या जो यूएस प्रेसिडेंट है वो क्या कर सकते हैं? They can grant pardon and reprieves, ठीक है। अब पार्डन एंड रिप्राइव्स क्या होता है ये चीज़ मैं आपको क्लियर करूंगी। तो पार्डन मतलब बेसिकली क्या होता है, मेनली ये प्रेसिडेंट के पास पावर होती है, हर एक प्रेसिडेंट के पास पावर होती है टू ग्रांट पार्डन। पार्डन मतलब होता है कि अगर कोई कल्प्रिट है तो उसको उसके ऊपर जितने भी चार्जेस लगे हुए हैं उन सबसे फ्री कर देना, तो that is pardon. And reprieves मतलब क्या होता है? तो रिप्राइव्स मतलब होता है अगर आपको सपोज आपने कुछ क्राइम किया है, सपोज ठीक है आपने कुछ क्राइम किया है, तो उस क्राइम के लिए जो आपको पनिशमेंट मिलने वाली है, सपोज आपको इम्प्रिजनमेंट मिलने वाला है, आप जेल जाने वाले हो, तो उस जेल जाने की जो ड्यूरेशन है उसको थोड़ा सा पोस्टपोन कर देना, दैट इज़ रिप्राइव, कि आप चीज़ों को पोस्टपोन कर रहे हो, आप पनिशमेंट को पोस्टपोन कर रहे हो, सो that उस कल्प्रिट को या जो भी क्रिमिनल है, ऑफेंडर है, उसको टाइम मिल जाए कि वो आपको सही प्रूव करके दिखा सके। अब यहाँ पे पार्डन जो होता है वो एब्सोल्यूट भी हो सकता है और कंडीशनल भी हो सकता है। एब्सोल्यूट मतलब कि आपने एकदम उस कल्प्रिट के ऊपर से सारे चार्जेस जो है हटा दिए। कंडीशनल पार्डन मतलब उसमें कुछ कंडीशंस अटैच होती है, तो that is conditional pardon. And pardon जो है can also be in the form of commutation. Commutation के फॉर्म में भी हो सकता है। दैट मीन्स आप क्या कर रहे हो, उसकी इम्प्रिजनमेंट की जो ड्यूरेशन है, उसका जो पीरियड है, उसको शॉर्टन कर रहे हो। नाउ यूएस प्रेसिडेंट जो है वो कमांडर इन चीफ होते हैं, वो ट्रिटीज जो है नेगोशिएट कर सकते हैं फॉरेन स्टेट्स के साथ, और ही recognises foreign governments, new states, new regimes, इन सबको रिकॉग्नाइज कौन करते हैं? बेसिकली यूएस प्रेसिडेंट, ठीक है। बट एक चीज़ याद रखनी है कि ये सब पावर्स एक्सरसाइज करने से पहले they need approval from the senate. उनको सेनेट का जो है अप्रूवल चाहिए, सेनेट से अप्रूवल चाहिए, तभी जो है वो ये सब पावर्स का यूज़ कर सकते हैं, तभी उनका डिसीजन जो है वो कंसिडर किया जाएगा। नहीं तो अगर सेनेट का कंसेंट नहीं हुआ तो सेनेट जो है उस डिसीजन को नल एंड वॉइड भी डिक्लेयर कर सकती है। सो आई गेस ये वीडियो और भी ज़्यादा एक्सटेंड हो जाएगी और ज़्यादा लंबी हो जाएगी अगर मैंने लेजिस्लेटिव पावर को भी इसी वीडियो में डिस्कस कर लिया तो। सो, इस वजह से हम लेजिस्लेटिव पावर को नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Till then stay tuned for that part. And अगर आपको फिर भी कोई क्वेरीज हो, कोई भी डाउट्स हो, then you can always ask me in the comment section and I will try to reply all your comments. So yeah अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा and don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit that bell icon. Okay, so yeah, bye bye, take care.